तो viewers welcome back to Tuts Vela channel. अब आप लोगों को जो शौक देने वाला हूं वो जरा देखें। ये जो कंप्लीट Article है देखें यहां से लेकर यहां तक, व्हाट इज सेमरश, एवरीथिंग, ये जितना कंटेंट है सारे का सारा हंड्रेड परसेंट यूनिक है और बिलीव मी और नॉट ये सारे का सारा एआई जनरेटेड टेक्स्ट है। जी हाँ, ये सारा ए टू जेड मैंने एआई टेक्स्ट जनरेट करके यहाँ पर लगाया हुआ है। कैसे, उसके लिए आपको ये video लास्ट तक देखनी पड़ेगी ताकि आप प्रॉपर इस तरीके को समझ सकें। तो चलिए अपने डेस्कटॉप के आगे चलते हैं और जाकर हम अपनी एक रिव्यू पोस्ट क्रिएट करते हैं। मैं हूं आपका होस्ट सलमान सरवर और आप देख रहे हैं tutsvela YouTube channel. So guys, वो पोस्ट मैंने क्रिएट की थी TextBuilder.ai। I hope मेरी आपने लास्ट video देख ली होगी जो कि TextBuilder का मैंने रिव्यू दिया था कि ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है और I don't know आप लोगों में से कितने लोगों ने ट्राई किया, लेकिन अभी आप डिस्क्रिप्शन में से लिंक पे जाएं और इसका लाइफ टाइम प्लान बाय करें जिसका अनलॉक कोड मैंने यहाँ पर आपको video के अंदर भी दे दिया है, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। ठीक है, लाइफ टाइम प्लान जो है इनका वो आप लोग बाय कर सकते हैं जो कि फिफ्टी थाउजेंड क्रेडिट्स आप लोगों को मिलेंगे। राइट now मेरे पास तो अकाउंट है तो मैं अपने अकाउंट के अंदर आ गया हूँ। क्यों आप लोगों को बाय करने का कह रहा हूँ, इसके अंदर आपको डिफरेंट टेम्पलेट्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊं टेम्पलेट्स के ऊपर तो आपको डिफरेंट क्विक टेम्पलेट्स मिल जाते हैं जिसके ऊपर क्लिक करके आप जो सा भी डाटा जनरेट करना चाहें कर सकते हैं। सो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने लास्ट सेमरश का डाटा जनरेट किया था तो वो सारे का सारा यहाँ पर मौजूद है। तो मैं जो भी चीज़ यहाँ पर करना चाहूँ, जो भी चीज़ लिखना चाहूँ वो यहाँ पर मैं ईजिली लिख सकता हूँ, उसको यूज कर सकता हूँ। सो राइट now हमने एक review article लिखना है जो कि है बुकली प्रो। ये मैंने एक प्लगइन निकाला है, बिल्कुल रैंडम प्लगइन है, मैंने कोड कैनन से निकाला है इसको। मैंने सोचा इसके ऊपर एक रिव्यू पोस्ट लिखी जाए, तो उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा ai writer के अंदर। ठीक है, मैं ai writer के अंदर आ जाता हूँ। ai writer के अंदर आने के बाद मैंने यहाँ पर ऑलरेडी इसको बनाया हुआ है बुकली प्रो रिव्यू। अगर आप लोगों के पास यहाँ पर कुछ भी प्रोजेक्ट नहीं नजर आएंगे, आपने क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। ठीक है, राइट now मैं बुकली प्रो रिव्यू को ओपन कर लेता हूं ताकि मैं इसके ऊपर काम कर सकूं। मेरा प्रोजेक्ट ऑलरेडी जनरेटेड है, मुझे जस्ट इसके ऊपर जो सा है काम करना है। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोगों को डिफरेंट मोड्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि less creative, more creative and small, medium, large. ठीक है, तो आपने इसको मीडियम पे रख के ना जरा सा मोर क्रिएटिव की तरफ चले जाना है कि सेवेंटी के अंदर आ जाए, कि मोर क्रिएटिव के अंदर आप लोगों की ये वैल्यू चली जाएगी। आप लोगों को जो कंटेंट मिलेगा वो लाइक यूनिक क्रिएटिव कंटेंट मिलेगा। सो राइट now मेरा ब्लॉग पोस्ट टाइटल जो सा है वो यहाँ पर हम लोगों ने आ, लिखा हुआ है, लेकिन सबसे पहले हम अपना टाइटल जनरेट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है ब्लॉग पोस्ट इंट्रो पैराग्राफ, तो हम इंट्रो पैराग्राफ के बजाय हम पहले इसका टाइटल जनरेट करते हैं। तो यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर मेरे फेवरेट्स जो से टूल्स हैं उनके अंदर से मैंने करना है, नहीं तो आप ऑल टूल्स के अंदर जाकर भी सर्च कर सकते हैं, लेकिन राइट now मैंने इसको फेवरेट किया हुआ है। तो मेरे पास यहाँ पर सबसे पहले आ जाएगा टाइटल, तो वो मैं देख लेता हूँ कहाँ पे है। ओके, मुझे लगता है कि टाइटल मेरे फेवरेट्स में नहीं है तो मैं ऑल के अंदर चला जाता हूँ और यहाँ पर मैं Product Reviews के अंदर आ जाऊँगा। Product Reviews के अंदर मेरे पास यहाँ पर Blog Title का ऑप्शन मौजूद है, ठीक है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। ये अब मेरा जो है Blog Title का सेक्शन यहाँ पर आ चुका है। इसको मैं फेवरेट भी करना चाहूँ तो कर सकता हूँ, लेकिन राइट now मैं अभी इसको जस्ट लिखता हूँ, ठीक है। आ, मैं यहाँ से फेवरेट टूल्स अपने दोबारा ओपन कर लेता हूँ ताकि मुझे ये याद रहे। अब यहाँ पर ये मेरे से डिस्क्रिप्शन मांग रहा है, तो मैंने इसकी डिस्क्रिप्शन थोड़ी सी कॉपी की है, मैं वो यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रख दिया, ठीक है। और ये जी मेरा जो सा है टूल की डिस्क्रिप्शन आ गई। मैं सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ पे जनरेट टेक्स्ट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। आउटपुट I think दो और जनरेट कर लेता हूँ, तीन टोटल मुझे चाहिए ताकि मैं उनमें से डिसाइड कर सकूँ अच्छे वाला कौन सा है, ठीक है। सबसे पहले पहला आ रहा है Bookly pro automated online booking and scheduling for WordPress, unlimited appointment, reminder payment, recurring payments, appointment booking for WordPress, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट वन वाला है ये मुझे ज़्यादा बेहतर लग रहा है, तो मैं इसको जो सा है यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। सो राइट now मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो अब हमारे पास ये जो बुकली प्रो, ये हमारा फर्स्ट आ गई है चीज़ जो कि हमारा टाइटल है, हमने टाइटल लिख लिया। इसके अंदर मैं थोड़ी सी चेंजिंग करता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ रिव्यू, ताकि मुझे याद रहे कि मैं रिव्यू लिख रहा हूँ। बुकली प्रो रिव्यू यहाँ पर मैंने लिख लिया। मेरा टाइटल जो है वो बन गया Bookly pro review automated online booking and scheduling for WordPress. Perfect हो गया। एक टाइटल जनरेट करने के बाद अब हमें इसका छोटा सा इंट्रो लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहां से यूज करूंगा Product Reviews ब्लॉग इंट्रो, इसको मैं सिलेक्ट करूंगा। जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, अब यहां पर मेरा ये टाइटल आ रहा है, इसकी जगह पे मैं ये वाला टाइटल लिखना चाह रहा हूं, तो मैं इसको ऐड टू इनपुट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, मेरा ये देखिए टाइटल यहां पर आ गया।
अब मैं ब्लॉग इंट्रो भी दो जनरेट करता हूँ, जनरेट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ <clears throat> तो ये ऑटोमेटिकली डाटा लिख देगा मुझे, जो कि एक 231 वर्ड्स का इसने लिख कर दिया है और एक 254 वर्ड्स का लिख कर दिया है। Now it's up to you, आप इन दोनों में से कौन सा यूज करना चाहते हैं। तो मैं दोनों का कॉम्बिनेशन भी यूज कर सकता हूं। जी हाँ, आ, मैं दोनों का अगर कॉम्बिनेशन यूज करना चाहूँ तो मैं वो भी यूज कर सकता हूँ। सो यहाँ पे मैंने क्या किया कि ये सेकंड वाला जो डाटा है ये उठा के मैंने यहाँ पर रख लिया एंड इट्स टोटली आप लोगों के सामने है कि मैंने इंट्रो भी अपना लिख लिया हुआ है। ठीक है, अब इसके अंदर अगर आप फर्स्ट वाले के देखें तो फर्स्ट वाला ज़्यादा प्रेफरेबल था, क्योंकि इसके अंदर हेडिंग्स मुझे ऑलरेडी मिल गई थी जो कि मैंने बाद में लिखनी थी। एंड uh, ये देखें ये चीज़ भी आ गई एंड आप लोगों के लिए बहुत अच्छा था कि आप इसको यूज़ कर, कर लेते। ठीक है, वो अप टू यू, आप अगर उसको यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी इसको यूज़ करने के लिए यहाँ पर रखा, ठीक है, इसको मैं एच टू कर देता हूँ, सॉरी ये सारा ही एच टू हो गया, नो प्रॉब्लम। ठीक है, ये अब मेरा एच टू हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद वाला ये वाला जो टेक्स्ट है मैं इसको ख़त्म करता हूँ और इसको पैराग्राफ के अंदर चेंज करता हूँ, क्योंकि ये सारा तो पैराग्राफ है। साथ साथ मैं फॉर्मेटिंग भी करता जा रहा हूँ। ठीक है, तो अब देखिए कि एक बिल्कुल वेल फॉर्मेटेड टेक्स्ट आप लोगों के पास आ रहा है और ग्रामरली होने की वजह से जो थोड़ी बहुत चेंजिंग्स करने वाली हैं वो भी यहाँ पर मुझे नज़र आ जाती हैं। सो राइट नाउ हमारे पास ये सारा डाटा भी आ गया और ये आपको एज अ लिस्ट शो करवाना है, एज अ लिस्ट भी शो करवा सकते हैं। रिव्यू लिखने के बाद हमारे पास जो थर्ड नंबर पे चीज़ आ जाती है वो आ जाती है कि हमने इस प्रोडक्ट के फीचर्स लिखने हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ फीचर we like. ठीक है, तो अब हमने इसके फीचर्स लिखने हैं, मैं दो को क्लिक करता हूं। अब इसने प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन और प्रोडक्ट टाइटल ऑटोमेटिकली जो है वो चूज कर ली है। तो मैं जनरेटेड टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूं। ठीक है, ये मुझे दो आउटपुट दे देगा, ये feature we like and feature we like, दोनों में से आप जोन सा मर्जी यूज कर लें। तो मैं ये वाला यूज करता हूँ। ओके, ये चीज हो गई। एंड uh, यहाँ पर एंटर प्रेस करके मैं इसको हेडिंग टू के अंदर चेंज कर देता हूँ। फीचर we like भी हो गया। अब फीचर we like बहुत इजीली आपने लिख लिया, बहुत इजीली आप लोगों को ये चीज समझ में भी आ गई। राइट नाउ हमारे पास नेक्स्ट जो ऑप्शन है फीचर we like के बाद हम करते हैं कि how we pick, या हम इसको टेस्ट कैसे करते हैं। तो उसके लिए मेरे पास यहाँ पर सेक्शन मौजूद है how we pick and test. मैं अगर इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो ये मेरे पास से प्रोडक्ट पूछ रहा है, तो मैं इसको प्रोडक्ट देता हूं कि ये है हमारी प्रोडक्ट। ठीक है, हमारी प्रोडक्ट ये है। इसके मैं जनरेट टेक्स्ट करके दो करता हूं कि भाई दो मुझे आउटपुट शो करवा दो। ठीक है, यहां पर आ गया फीचर्स We evaluate software feature including online booking, ठीक है, सपोर्ट चेक करते हैं, ईज ऑफ यूज चेक करते हैं, ठीक है। नीचे भी कुछ सेक्शंस आप लोगों के पास मौजूद हैं तो आप लोग उनको भी यूज कर सकते हैं, लेकिन राइट नाउ मैं इन दोनों का कॉम्बिनेशन यूज करता हूं। पहले तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं how we pick and test, ठीक है, इस चीज को मैं कॉपी करके यहाँ पर ले आता हूँ एंड इसको हेडिंग टू के अंदर चेंज करता हूँ। अब नीचे हमने सारा टेक्स्ट लिखना है तो मैं पहले इसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। इन चीजों को आप बोल्ड भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ, इसको बोल्ड कर देता हूँ एंड इसको बोल्ड कर देता हूँ। सो राइट नाउ हमारे पास ये टेक्स्ट आ गया एंड इसके बाद मैं और आगे लिखना चाहता हूं, जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है तो मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूं। अच्छा, इसमें एक जो चीज है ना वो दो दफा आ गई है, ये ease of use, no problem, मैं इसको खत्म कर सकता हूं, खत्म कर दिया। अब ये देखें हमारे पास ऑलमोस्ट जो चीजें हैं how we pick and test के अंदर बहुत सी चीजें जो सी हैं वो कवर अप हो गई हैं। आप एक Product Review लिख रहे हैं तो आप लोगों को आइडिया हो गया कि किस तरह आप लोग जो है ये सारी चीजें कर रहे हैं, जैसे कि feature we like, how we pick and test वाली चीज भी होगी। इसके बाद हमारे पास जो चीज आ जाती है वो आती है थिंग्स टू कंसिडर, ठीक है। अब थिंग्स टू कंसिडर क्या है कि आप कौन सी चीजें इसमें देखेंगे, तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं, प्रोडक्ट ऑलरेडी हमारी सिलेक्टेड है तो दो आउटपुट मैं जनरेट कर लेता हूं ताकि अच्छे तरीके से ये जनरेट कर सके। सो, यहां पर आ गया। इसी तरह इसका भी मैं टाइटल कॉपी कर लेता हूं एंड एच टू के अंदर कर लेते हैं या एच थ्री कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर कॉपी करता हूँ, इसको पेस्ट कर देता हूँ। ये हमारा जी थिंग्स टू कंसिडर के अंदर भी चीजें आ चुकी हैं। राइट नाउ आप लोग ये आइडिया लगा लें कि 505 वर्ड्स हो चुके हैं और आपने ये सारे के सारे एआई से जनरेट किए हैं। एक प्रॉपर ऑनलाइन रिव्यू आप लोगों का जनरेट होकर आप लोगों को नजर आ रहा है। सो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इतना करने के बाद अब हमने प्रोडक्ट्स के प्रोज एंड कॉन्स भी लिखने हैं, तो उसके लिए मेरे पास यहाँ पर products pros and cons version tool यहाँ पर आ गया, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ऑटोमेटिकली इसने प्रोडक्ट टाइटल और प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन उठा लिया और मैं जनरेट टेक्स्ट के ऊपर कर देता हूँ। एक ही मैं इसका आउटपुट निकाल रहा हूँ क्योंकि वही सारा मुझे यूज करना है, ठीक है। तो ये मैं इसका टाइटल दे देता हूँ। ये हमारे पास प्रोज एंड कॉन्स दोनों चीजें आ गई, इनको मैं यहाँ पर रख लेता हूँ, ठीक है। फॉर माई एज मैं इसको बोल्ड करता हूँ। Price of the pro version could be lower, some feature and no backup, no language translation. ये इसके कॉन्स हैं एंड ये इसके प्रोज हैं। इसने ऑटोमेटिकली हमें प्रोज एंड कॉन्स जो हैं वो जनरेट करके दे दिए हैं, हमें मजीद एक्स्ट्रा कुछ भी जनरेट करने की जरूरत नहीं पड़ी। प्रोज एंड कॉन्स जनरेट करने के बाद अब हमारे पास प्रोडक्ट का हमने रिव्यू पैराग्राफ लिखना है, तो ये Product Review यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ये भी आप यूज कर सकते हैं, या फिर आप Product Review ब्लॉग इंट्रो भी यूज कर सकते हैं, it's totally up to you. लेकिन राइट नाउ मैं Product Review के ऊपर क्लिक करता हूं और जनरेट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूं, एक ही आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूं। अब यहाँ पर मेरा ये सेक्शन आ गया, यहाँ पर इसने प्रोडक्ट यहाँ जहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पर हम अपने प्रोडक्ट का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ बुकली, ठीक है, बुकली प्रो जो से हमारे प्रोडक्ट का नाम है वो मैं कॉपी करके प्रोडक्ट की जगह पे लिख देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए तो ये इसका एक 5 स्टार रिव्यू, कस्टमर रिव्यू भी इसके अंदर आ चुका है। सो राइट नाउ आप लोग ये भी ऐड कर सकते हैं। आफ्टर दिस हम लिखेंगे कि व्हाई शुड कंसिडर बाइंग, ठीक है, कि आपको ये क्यों बाय करनी चाहिए। प्रोडक्ट के डाउनस्टेयर्स भी आप लोग मेंशन कर सकते हैं और या रिसर्च शोज भी आप मेंशन कर सकते हैं।
सो गाइज, मैं एक चीज़ भूल गया था जब मैंने पिछली रिकॉर्डिंग की, ये इसलिए मैं थोड़ा सा बाद में कर रहा हूँ ताकि आप लोग चीज़ भूल ना जाएं, ठीक है। मैंने ऑलरेडी ये चीज़ अंदर बोल दी थी, तो दैट्स वाई मैं अब बताना चाह रहा हूँ कि आप लोग कैसे लिख सकते हैं व्हाई शुड कंसिडर बाइंग, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास एक सेक्शन मिल जाएगा why should you consider buying, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो अब ये मेरी जो प्रोडक्ट टाइटल है वो यहाँ से ये लेना चाह रहा है, तो मैं प्रोडक्ट टाइटल इसको देता हूँ जो कि ये है, ठीक है। अगर आप उसी टाइम पे लिख रहे होंगे तो वो ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट जो तरीका कार होगा उसी के साथ वो ऑटोमेटिकली पिक कर लेगा। मैंने ये किया और जनरेट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे कंक्लूजन से पहले मैं इसको ऐड कर देता हूँ, why should consider you buying, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर ऐड करूंगा और हेडिंग 2 दे देता हूँ, ठीक है। अब ये मेरी हेडिंग हो गई है, ठीक है। इसके बाद ये देखें, here are some reason you should consider investing in Bookly Pro, और ये इसने मुझे दे दिया। मैं इसको ऐड टू राइटर कर देता हूँ ताकि ये यहाँ पर ऐड हो जाए, ठीक है। एंड here we go, यहाँ पर सारी चीजें आप लोगों को मेंशन होकर आ गई हैं और आप ये सारी चीजें देख सकते हैं।
अब हम Product Review कंक्लूजन के ऊपर आते हैं कि अब हमने Product Review कंक्लूजन लिखना है, ठीक है। इसको मैं क्लिक करता हूं, जनरेट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूं, तो अब हमारे पास इसका कंक्लूजन जनरेट होकर आ जाएगा। ये हमारा जी कंक्लूजन आ गया, मैं इसको कॉपी कर लेता हूं और यहां पर लिख देता हूं। सो, हमारी 753 वर्ड्स की एक कंप्लीट रिव्यू पोस्ट जो सी है वो रेडी हो गई है, आप लोगों के सामने आ चुकी है, ठीक है। ये आप कंप्लीट पोस्ट अपने जो ब्लॉग है उसके ऊपर जाकर पोस्ट कर सकते हैं एंड शेयर कर सकते हैं किसी भी अपने दोस्त के साथ, जो भी आप करना चाहें, it's totally up to you. ये थी कंप्लीट हमारी पोस्ट राइटिंग।
अब आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि आप लोग इस जो TextBuilder है इसका प्रीमियम वर्जन लाइफ टाइम में का बाय कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में, एटी डॉलर के अंदर, ठीक है। और आप लोगों को लाइफ टाइम जो डील है उसका अनलॉक कोड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी डिस्क्रिप्शन में जाकर आप लोग चेक कर सकते हैं, इनकी Lifetime Deal बाय कर सकते हैं। I hope आप लोगों को आज की ये video पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये video पसंद आई तो नेक्स्ट video के अंदर मैं आपको टॉप टेन आर्टिकल्स लिखकर बताऊंगा। जी हाँ, आपको टॉप टेन आर्टिकल्स लिखकर बताऊंगा। अगर आप लोगों के कमेंट आए, आप लोगों ने ये video को पसंद किया, तब ही ऐसा होगा। इस video को दोस्तों शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज।